Hello and welcome to study Hamare Sath। मैं हूं देवेंद्र सिंह। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं paashaan kaal के इंपॉर्टेंट प्रश्न हल करेंगे। सभी क्वेश्चंस यूपीएससी प्रीलिमिनरी एग्जाम के जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ugcnet की तैयारी जो करने वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डिटेल्ड में explained किए गए हैं सभी क्वेश्चंस। आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और साथ में जो बेल आइकन घंटी है इसको जरूर दबा देना ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। यदि आपको मेरी इस वीडियो का pdf चाहिए तो आप मेरे Telegram channel at the rate study hamare sath को ज्वाइन करिए। वहाँ से सीधे आप इसको लिंक करके इसको फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। इसका pdf का कोई चार्ज नहीं है। एक से लेके बीस क्वेश्चन इस वीडियो में हम हल करने वाले हैं, तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल निकले हैं, सरायना राहे से, ऑप्शन बी है दमदमा से, सी है महदहा और डी ऑप्शन है लंगनाज से। तो एक ही कब्र से तीन जो मानव कंकाल एक साथ निकले थे ये निकले थे दमदमा से। तो दमदमा से टोटल इकतालीस मानव कंकाल मिले थे। तो एक ही कब्र से तीन कंकाल इकट्ठे मिले थे और एक साथ में इनके हाथी का दांत का लटकन भी यहाँ से मिलता है। यदि क्वेश्चन में चार मानव कंकाल पूछ लिए जाते तो कहाँ से मिलते? ये सरायनार राह से। तो सरायनार राह है, इसकी खोज की सी केसी ओझा ने। इसमें से चौदह मानव कंकाल मिले थे, यहाँ थे इकतालीस मिले थे, यहाँ से चौदह मानव कंकाल मिले थे। तो यहाँ पर यदि पूछ लिया जाता कि स्त्री पुरुष को एक साथ दफनाने का साक्ष्य कहाँ मिला है तो ये आंसर होता महादाहा से। यहाँ पर टोटल तेरह कंकाल मिले थे। लंगनाज की खोज की थी धीरजलाल संकलिया ने, यहाँ से चौदह मानव कंकाल मिले हैं। ओके, ये गुजरात में पड़ता है लंगनाज। तो इतनी जानकारी आपको इस क्वेश्चन से मिल जाती है। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। सेकंड क्वेश्चन है, विंध्य क्षेत्र के किस शिलाश्रय से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं? ऑप्शन ए है मोरहना पहाड़ से, बी ऑप्शन घगरिया, सी है बगही खेर और डी ऑप्शन है लिखैया से। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, विंध्य क्षेत्र के किस शिलाश्रय से ये सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं? सबसे ज़्यादा मिले हैं जो मानव कंकाल एक साथ इकट्ठे मिले वो मिले हैं लिखैया से। यहाँ पर ऑप्शन डी इसका आंसर है। थर्ड क्वेश्चन है, रॉबर्ट ब्रूस फ्रूट थे एक, ऑप्शन ए है भूगर्भ वैज्ञानिक, ऑप्शन बी है पुरातत्वविद, ऑप्शन सी है पुरा वनस्पति शास्त्री या ऑप्शन डी है इतिहासकार। सो दोस्तों रॉबर्ट ब्रूस फ्रूट जो थे वो जियोलॉजिकल सर्वे के साथ जो डिपार्टमेंट के साथ जुड़े हुए थे। तो यहाँ पर ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन है, कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण, कांस्य और लौह युग का त्रियुगीय विभाजन किया। ऑप्शन ए है थॉमसन ने, लुबाक ने, सी ऑप्शन टेलर ने या फिर डी ऑप्शन है चाइल्ड ने। तो यहाँ पर क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से समझते हैं कि कोपेनहेगन संग्रहालय है ना, वहाँ पर जो सामग्री रखी हुई थी उसको पाषाण युग नहीं है, कांस्य युग नहीं और लौह युग नहीं है, अलग अलग तीन तीन हिस्सों में उसने बांटा था। इनमें से सब सबसे जो काम किया था इनको तीनों हिस्सों में बांटने का वो किया था ऑप्शन ए में थॉमसन ने।
फिफ्थ क्वेश्चन है, मध्य पाषाणिक प्रसंग में पशुपालन के प्रमाण यहाँ मिले हैं, वह स्थान है। तो मध्य पाषाणिक प्रसंग में सबसे ज़्यादा पशुपालन का जो एरिया था वो वहाँ से सबसे ज़्यादा पशु के पालने के जो प्रमाण मिलते हैं। ऑप्शन ए है लंगनाज, बी है बीर भानपुर, सी है आदमगढ़ या डी है चौपानी मांडो। तो जहाँ पर सबसे ज़्यादा पशु पालने के प्रमाण मिले हैं वो है option C Adamgarh. Six question है, निम्नलिखित में से किस स्थल से हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन ए है चौपानी मांडो कोकरिया से, सी ऑप्शन है महदहा या डी ऑप्शन है सराया नार राहे से। तो यहाँ पर ऑप्शन सी है या महदहा से सबसे ज़्यादा जो हड्डी के उपकरण है वो महदहा से प्राप्त हुए हैं। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सेवन्थ क्वेश्चन है, उस स्थल का नाम बताइए जहाँ से प्राचीनतम स्थायी जीवन के प्रमाण मिले हैं। ऑप्शन ए है धौलावीरा, बी ऑप्शन है किले गुल मोहम्मद, सी है कालीबंगा, डी है मेहरगढ़। तो क्वेश्चन में पूछा है कि यहाँ पर परमानेंट सेटलमेंट, यहाँ पर लोग परमानेंटली रहते थे, तो वो कहाँ पर रहते थे? तो दोस्तों वो रहते थे ऑप्शन डी मेहरगढ़ से। तो यहाँ तो मेहरगढ़ के बारे में थोड़ा बताता हूँ कि पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में ना कोची मैदान प्रवाहित एरिया, यहाँ पर बोलन नदी के आसपास का एरिया, यहाँ पर नदी के आसपास रहने के कारण यहाँ पर प्राचीनतम स्थायी जीवन होने के प्रमाण मिलते हैं। तो इसकी खोज 1975 में फ्रांसोवा जैरिज ने की थी, फ्रांसोवा जैरिज ने की थी यहाँ पर। तो एक चीज़ और यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मेहरगढ़ के बारे में अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि जो नवपाषाणिक काल और हड़प्पा सभ्यता दोनों संस्कृतियों का एक साथ यदि कहीं कोई नमूना मिलता है तो वो मिलता है मेहरगढ़ से। ये बहुत बार क्वेश्चंस पूछा जा चुका है। तो यहाँ पर चार कृषि की चीज़ें मिली थी, एक तो गेहूँ, जौ, अंगूर और कपास, ये भी मेहरगढ़ से ही मिलते हैं। और पशु पालने का साक्ष्य भी यहाँ ही मिलता है। तो यहाँ पर गेहूँ की सबसे ज़्यादा खेती की जाने के प्रमाण भी मेहरगढ़ से ही मिलते हैं। तो एक उपमहाद्वीप से एक हंसिया प्रयोग होता था जिसको हाथ के साथ चलाया जाता था, वो भी मेहरगढ़ से ही मिला है। तो मिट्टी के बर्तन भी मेहरगढ़ से ज़्यादा करके मिला। यहाँ पर इतनी जानकारी आपको मिल जाती है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। एट्थ क्वेश्चन है, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो ऑप्शन ए है कोढिलवा से, बी है लहुरा देव से, सी है मेहरगढ़ से या डी है टोकवा से। यहाँ पर पहले मैं मेहरगढ़ की बात कर रहा था, वो पड़ता है बलोचिस्तान में, तो इस कारण यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया है भारतीय उपमहाद्वीप, तो क्वेश्चन थोड़ा सा एग्जामिनर ने डाइवर्ट कर दिया। तो कृषि के साक्ष्य मेहरगढ़ से भी मिले हैं क्योंकि वो बलोचिस्तान में पड़ता है सबसे ज़्यादा, तो यहीं मिले हैं। तो यहीं बात की उसने भारतीय उपमहाद्वीप की, तो यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा बी लहुरा देव से। नाइन्थ क्वेश्चन है, निम्न में से किस एक पुरा स्थल से पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन ए है आमरी, बी है मेहरगढ़, सी है कोटदीजी, डी है ऑप्शन कालीबंगा। मैंने पीछे क्वेश्चन में आपको एक्सप्लेन किया ना, ऑप्शन बी मेहरगढ़ एक ऐसी जगह है जहाँ से टोटल जो पूरा स्थल, एक पूरा स्थल पाषाण संस्कृति से लेकर के ना हड़प्पा सभ्यता तक के टोटल प्रमाण मिल जाते हैं एक ही जगह से, क्योंकि यहाँ पर स्थायी जीवन के भी प्रमाण मिलते हैं, लोग यहाँ रहते थे तो यहाँ से मिल जाते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। टेंथ क्वेश्चन है, नवदा टोली का उत्खनन किसने किया था? ऑप्शन ए है के डी वाजपेयी ने, बी ऑप्शन है बी एस वांकड़ ने, सी सी ऑप्शन है एच डी सांकलिया और डी ऑप्शन है मार्टिन व्हीलर ने। तो नवदा टोली का उत्खनन दोस्तों किया था एच डी सांकलिया ने। ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। आपको इस वीडियो के लास्ट में आपको एक मैं पेज दे दूंगा, आप वहाँ से पूरे पढ़ सकते हैं कौन-कौन से जगह से किस भौगोलिक स्थिति में कहाँ पर थे, खोजकर्ता कौन थे, किस सन में उसकी खोज की गई और वहाँ से प्राप्त साक्ष्य कौन-कौन से मिले हैं, मैं आपको आपको दे दूंगा। आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो उससे आपको काफ़ी जानकारी मिल जाएगी, आपकी प्रैक्टिस में हेल्प करेगी। देखते हैं अगला क्वेश्चन। इलेवंथ क्वेश्चन है, वृत्त पाषाण स्मारकों की पहचान की गई है। ऑप्शन ए है सन्यासी गुफाओं के रूप में, बी ऑप्शन है मृतक को दफनाने के स्थान के रूप में, सी ऑप्शन है मंदिर के रूप में या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो वृत्त पाषाण स्मारकों की जो पहचान है ना वो की जाती है मृतकों को दफनाने के रूप में, क्योंकि वहाँ से बहुत सारे गर्त निवास मिले थे, यहाँ से एक साथ कई लोगों को दफनाए जाने के भी मिलते। क्या करते थे कि उनको लोगों को दफना करके उसके ऊपर बहुत बड़ा सा पत्थर रख देते थे। तो ऐसी स्मारकों की पहचान जो है मृतकों को दफनाने के स्थान के रूप में ही की जाती थी। ट्वेल्थ क्वेश्चन है, राखा टीला निम्नलिखित किस नवपाषाणिक स्थल से संबंधित है? तो एक तो आप ये याद रख लीजिए, इसे चारों के चारों स्थल है ना, बुधियाल, संगन कुल्लू, कोढिलवा, ब्रह्मगिरी, ये चारों के चारों नवपाषाणिक स्थल हैं। एक तो इसको ये याद रख लेना क्योंकि नवपाषाणिक स्थल भी मिलान में आ जाते हैं। तो यहाँ क्वेश्चन में पूछा गया कि राखा टीला किस नवपाषाणिक स्थल से संबंधित है, तो बुधियाल से नहीं है, कोडिलवा से भी नहीं है और ब्रह्मगिरी से भी नहीं है। यह है ऑप्शन बी संगन कुल्लू से राखा टीला संबंधित है। थर्टीन क्वेश्चन है, भारत में किस शिलाश्रय से सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन ए है घघरिया, बी है भीमबेटका, सी है लेखैया, डी है आदमगढ़। तो इजी क्वेश्चन है यहाँ पर, तो आपको पता होगा मध्य प्रदेश में पड़ती है भीमबेटका जगह, यहाँ से सर्वाधिक जो चित्र प्राप्त हुए हैं या शिलाश्रय प्राप्त हुए हैं तो वो मिले हैं ऑप्शन बी भीमबेटका से। फोर्टीन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थल से मानव कंकाल के साथ कुत्ते के कंकाल का भी शवाधान से प्राप्त हुआ है? तो ऑप्शन ए है ब्रह्मगिरी, सी है बी ऑप्शन है ब्रुजहोम, सी है चिरांद, डी है मस्की। सो दोस्तों जहाँ पर मानव के साथ कुत्ते को भी दफनाया गया था ना, ये नवपाषाणिक स्थल है ब्रुजहोम, वहाँ से मिले हैं। ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। फिफ्टींथ क्वेश्चन है, निम्न पुरापाषाण युगीन सोहन संस्कृति की खोज की थी। ऑप्शन ए है डी एन वाडिया ने, B option V D Krishna Swamy ने, सी ऑप्शन है आर वी जोशी ने या डी है डी टेरा एंड पैटरसन ने। तो निम्न पुरापाषाण युगीन सोहन संस्कृति की खोज की थी डी एन वाडिया ने। ऑप्शन ए यहाँ पर सही है, डी एन वाडिया। तो ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए आप एक लिस्ट बना लीजिए, तो उसी लिस्ट से आप बार बार रिवाइज करेंगे तभी हो पाएगा।
सिक्सटीन क्वेश्चन है, राख के टीले किस क्षेत्र की नवपाषाणिक संस्कृति से संबंधित हैं? ऑप्शन ए है कश्मीर घाटी, बी है उत्तरी विंध्य क्षेत्र, सी है दक्षिण भारत, डी है पूर्वी भारत। तो जो राख के टीले मैक्सिमम क्षेत्र में मिले जो नवपाषाणिक संस्कृति के साथ संबंधित है वो मिलते हैं दक्षिण भारत के एरियाज में। तो यहाँ पर ऑप्शन सी सही हो जाना चाहिए। सेवनटीन क्वेश्चन है, ब्लेड और ब्यूरियन उद्योग संबंधित है। ऑप्शन ए है निम्न पूर्व पाषाण संस्कृति से, बी ऑप्शन मध्य पूर्व पाषाण संस्कृति से, सी है उच्च पूर्व पाषाण संस्कृति से, या फिर डी मध्य पाषाण संस्कृति से। तो जो ब्लेड और ब्यूरियन उद्योग था ये था उच्च पूरा पूर्व पाषाण संस्कृति। ऑप्शन सी यहाँ पर सही है, ये याद रख लेना। जो ब्लेड वगैरह ब्यूरियन उद्योग बनता था उच्च पूरा पाषाण संस्कृति में ही आते हैं। एटीन्थ क्वेश्चन है, सिंघावल एक पुरा स्थल है। ऑप्शन ए है निम्न पूर्व पाषाण संस्कृति का, बी है मध्य पूर्व पाषाण संस्कृति, सी ऑप्शन है उच्च पूर्व पाषाण संस्कृति, या फिर डी है मध्य पाषाण संस्कृति। सो दोस्तों सिंघावल एक पुरा स्थल जो था ना ये निम्न पूर्व पाषाण संस्कृति के साथ संबंधित है। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, लांबवत पुरातात्विक उत्खनन के द्वारा किस संस्कृति के निम्न में से किस पक्ष का विशेष ज्ञान होता है? ऑप्शन ए है संस्कृति के क्षेत्र का विस्तार, बी है संस्कृति के आकार का विस्तार, सी ऑप्शन है संस्कृति का स्वरूप, या फिर डी है संस्कृति के काल का मापन। मैं कहता हूँ कि पुरातत्व उत्खनन के द्वारा जिसे कार्बन फोर्टीन कहते हैं ना, सी फोर्टीन, ये सांस्कृतिक काल का मापन होता है। ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर है इसका। सो दोस्तों ये थे टोटल 19 क्वेश्चंस, खासतौर पे पाषाण युगीन क्वेश्चंस हैं, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट सेट में और लेकर आ रहा हूँ, आप मेरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ में बेल आइकन की घंटी को दबा देना। आपको यदि pdf चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, at the rate study hamare sath। स्टडी के बाद स्पेस डालेंगे, उसके बाद हमारे साथ एक साथ लिख के आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो वहाँ से आप इसका pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं, that is free of cost. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much, have a great day.